नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Darbar News चंदन स्वामी के साथ। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविन्द केजरीवाल ने दिल्ली हाइकोर्ट में एक अर्जी दाखिल की है। अपनी अर्जी में अरविन्द केजरीवाल ने मांग की है कि कोर्ट की ओर से प्रवर्तन निदेशालय को कोई भी दंडात्मक कार्रवाई न करने का निर्देश दिया जाए। अरविन्द केजरीवाल और उनकी पार्टी लगातार दावा कर रही है कि दिल्ली के CM को गिरफ्तार किया जाए। अरविन्द केजरीवाल को ईडी 21 मार्च को पूछताछ के लिए बुलाया था। पूछताछ से पहले ही उन्होंने दिल्ली हाइकोर्ट में अर्जी दाखिल कर दी है और गिरफ्तारी को लेकर के अंदेशा जताया है। अरविन्द केजरीवाल ने अपनी मर्जी में कहा है कि अगर उन्हें कोर्ट से आश्वासन मिल जाए कि उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जाएगा तो वह ईडी के सामने पूछताछ में पेश होने के लिए तैयार है। अरविन्द केजरीवाल को अब तक कुल 9 समन भेजे जा चुके हैं। उन्हें पहला समन 2 नवंबर 2023 को भेजा गया था, लेकिन वहां वो पेश नहीं हुए थे। इसके बाद में उन्हें 21 फरवरी, 3 जनवरी, 18 जनवरी, 2 फरवरी, 19 फरवरी, 26 फरवरी, 4 मार्च और 17 मार्च को समन भेजा गया। हालांकि CM arvindkejriwal किसी भी समन पर पेश नहीं हुए। उन्होंने आरोप लगाया है कि ये सभी समन राजनीति से प्रेरित हैं। अब अरविन्द केजरीवाल समन पर पेश नहीं हुए हैं, उसके बाद ईडी कोर्ट पहुंच गई है। पिछले शनिवार को ही अरविन्द केजरीवाल को एक अदालत में जमानत मिली है। शनिवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए वह अदालत में पेश भी हुए थे। दिल्ली शराब घोटाले की जांच सीबीआई कर रही है, वहीं इससे जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले की जांच ईडी कर रही है। इस मामले में दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया पहले ही जेल में हैं, साथ ही आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह भी जेल में हैं। वहीं दिल्ली शराब घोटाले मामले में ईडी ने हाल ही में तेलंगाना की पूर्व के चंद्रशेखर की राव की बेटी के कविता को भी गिरफ्तार किया है।